Hello friend, welcome to my YouTube channel green arch. आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ग्रास को किस प्रकार से हम कटिंग करते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं घर और गार्डन डिजाइनिंग से रिलेटेड वीडियो आपके लिए लाते रहता हूँ। ये मेरे Mexican grass का चौथा पार्ट है। इससे पहले वाले वीडियो में मैं आपको बताया हूँ कि ग्रास को किस प्रकार से हम ग्रो करते हैं। तो वो आपको ऊपर में आई बटन होगा, तो वहाँ पे जाके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो उससे पहले ये वीडियो देख लीजिए, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो किस प्रकार से हम ग्रास को कटिंग कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए दो हम, हम इसमें दो प्रकार से हम बताएंगे कि ग्रास को किस प्रकार से क-, कटिंग करेंगे। एक तो अगर आपके पास, अ, कटिंग मशीन नहीं है तो ये लोहे की कैंची है, उससे अगर छोटा ग्रा छोटा सा lawn है तो इससे कर सकते हैं, है ना। और अगर इससे थोड़ा सा मेहनत लग रहा है तो एक और मैं ऑप्शन बताऊंगा, तो वो वीडियो में देखते रहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि आप ग्रास को कटिंग कर रहे हैं और वहाँ जहाँ पे कटिंग हो रही है वहाँ पे थोड़ा सा उठा हुआ ओवल टाइप का है, कॉन्वेक्स टाइप का बनाया गया है, है ना। तो थोड़ा सा इसको डिज़ाइन दिया गया है और का-, देख रहे काफ़ी ग्रीन है, आपको दिख रहा होगा आपकी बहुत अच्छा ग्रीन इसमें डेवलप हुआ है। और ये टोटल आपको तीन मंथ लगता है, है ना। जैसे ही आप मार्केट से लाओगे और उसको छोटा-छोटा पीस करके अगर पूरे ग्रास lawn में लगाओगे तो फैलने में तीन महीने आपको लगेंगे। और कोई सा भी केमिकल नहीं डालना है आपको। सिर्फ मैं बताऊंगा कि आप म-, अगर ला रहे हो तो मार्च प्लानिंग कर रहे हो तो मार्च में प्लानिंग करो लगाने का, ठीक है। और कंपोस्ट और सॉइल सैंड को मिक्स करके आपको लगाना है। आप देख रहे हैं काफ़ी घना हो गया है lawn, तो इसलिए हम इसकी कटाई कर दे रहे हैं। तो कटाई करने के बाद काफ़ी अच्छा दिखेगा। ऐसे घने में आपको और भी अच्छा लगेगा अगर चलोगे तो, लेकिन इसकी कटाई करने से क्या होगा कि और वो फैलेगा नीचे से, जड़ से वो और सा और अच्छे से फैलेगा, ठीक है। तो इस, इसलिए हम इसकी कटाई कर दे रहे हैं। अगर आप इस तरह के ग्रास को परचेज करना चाहते हैं तो आ, नर्सरी से परचेज कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन आपको सीड मिल जाएगा, तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से भी इस तरह के ग्रास को परचेज कर सकते हो। तो अब मैं दिखाऊंगा आपको कि दूसरा तरीका क्या है, सबसे इजी तरीका। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा ट्रिमिंग किया, उसके बाद वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए, जिसे हम घर के कंस्ट्रक्शन में हम इसका मशीन का यूज़ करते हैं, जैसे रॉड काटने में, है ना, वाल काटने में, वाल पाइप अगर डालते तो वही मशीन है। तो अगर आपके आसपास में अगर कोई मिस्त्री है या फिर ठेकेदार है तो उससे एक घंटे दो घंटे के लिए बात करके ले लीजिए, है ना। और ईज़िली आप ग्रास को कटिंग कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी, है ना, टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा।
और अगर बहुत कॉस्टली मशीन आप नहीं ले सकते हो तो सौ रुपये दे के, सौ से दो सौ रुपये लेंगे वो एक दो घंटे के, और आपको, आप इज़िली ग्रास को मेंटेन कर सकते हो। और छः आपको चार से चार मंथ बाद, तीन मंथ, तीन तीन मंथ में आपको इसको मेंटेन करते रहना पड़ता है। और जितना हो सके आप इसमें चलिए तो चलने से क्या होगा, वो जो ग्रास होगा वो सेटल हो जाएगा, ठीक है। नीचे पूरा फैलेगा, ऊपर नहीं फैलेगा, नीचे नीचे पूरा वो चारों तरफ फैलते जाएगा, साइड साइड में वो फैलते जाएगा, स्प्रेड होते जाएगा, ठीक है। तो उस केस में आपको मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप चलते रहोगे तो उस केस में आपको मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप कम चलते हो तो उस केस में आपको मेंटेन करते रहना पड़ेगा तीन मंथ में। तो आपको इस बात का आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पे ग्रास की कटिंग हो चुकी है और काफ़ी अच्छा लग रहा है, पूरा प्लेन हो चुका है lawn. तो देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, घर के सामने है। यहाँ पे फॉक्सटेल पाम लगाऊंगा, जिस दिन लगाऊंगा उस दिन का एक वीडियो आपको ज़रूर दूंगा, ठीक है, कि किस प्रकार से हम फॉक्सटेल पाम लगाते हैं। दोनों साइड में एक एक फॉक्सटेल पाम लगाना है, तो उसका भी वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगा। तो ठीक है फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day.